तो स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल में, जहां पर हम सीखते हैं AutoCAD बेसिक से लेके एडवांस तक। तो गाइस आज सुबह मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जहां पे हमने देखा था relative rectangular coordinate system with respect to line command. तो इस बार हम देखने जा रहे हैं relative polar coordinate system with respect to line command. तो गाइस जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, मैंने एक ट्यूटोरियल बना के रखा है जो मैंने ब्लॉग में भी अपलोड किया हुआ है। आपको वो रेफ़र करना पड़ेगा क्योंकि मैंने थियरी वहाँ पर ही दिया है। तो यहाँ पे गाइस हमें करना क्या पड़ेगा, अब हमें polar coordinate system में जाना है। अगर आपने वो वीडियो भी नहीं देखा है तो मैंने दिया है आई बटन में, आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं कि एंगल्स कौन से डायरेक्शन में जाते हैं, कैसे जाते हैं, मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है वहाँ पे। तो गाइस यहाँ पे सबसे पहले हम चालू कर लेते हैं हमारा एंगल मेजर करना। तो जिसके लिए मैं यहाँ पे कुछ रेफरेंस लाइंस क्रिएट कर लेता हूँ। मैं डायरेक्टली कमांड से मेजर करने वाला हूँ हर एक एंगल्स। तो मैं मेजर कर ले लाइंस पहले क्रिएट कर लेता हूँ यहाँ पे। यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है। तो हम पहले हमारे एंगल्स डिसाइड कर लेते हैं। तो जैसे कि हमें पता है कि ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करता है, तो हम सारे एंगल्स हमें एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फीड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे इंटरनल एंगल 120 का दिया है, तो हमें फीड करते टाइम यहाँ पे 60 डिग्री करना पड़ेगा, because anti clockwise move करते वक्त ये एंगल हो जाएगा 60 डिग्री का। तो ये मैं करंटली नहीं है, मैं यहाँ पे लेता हूँ। ये एंगल हो जाएगा 120 डिग्री, बिकॉज यहाँ पर इंटरनल एंगल हो जाता है 160 डिग्री का, सॉरी 60 डिग्री का। फिर यहाँ पे एंगल हो जाएगा, ये एंगल समझना बहुत ट्रिकी है क्योंकि यहाँ पे आपके पास है, मैं समझाता हूँ क्वाड्रेंट बना के, लाइन कमांड ले लेता हूँ पहले मैं, यहाँ पे एक रेफरेंस लाइन बना देता हूँ, क्वाड्रेंट समझने में ईजी होगा गाइस। तो ये यहाँ से यहाँ पे 90 डिग्री, यहाँ से यहाँ 180 डिग्री, तो ये मूवमेंट हो गया 90 टू 180। अगर ये क्वाड्रेंट हम नीचे तक देखेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा 270 डिग्री, राइट। तो अभी जब हम जेड एंगल फॉर्म करते हैं ऑल्टरनेट एंगल्स, तो ये 60 हो गया, तो ये एंगल भी 60 हो जाएगा। ये 60 है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, ये 60 आप देख सकते हैं 60 डिग्री आ गया है वहाँ पे। तो ये एंगल भी बट ऑब्वियस 60 डिग्री का होगा, ऑल्टरनेट एंगल्स है 60 डिग्री। तो 90 प्लस 90 180 प्लस 60 240, ये एंगल फीड करते टाइम हमें डालना पड़ेगा एंगल 240 डिग्री, बिकॉज अब एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट हो रहा है। तो फटाक से हम चालू करते हैं हमारा ट्यूटोरियल। सबसे पहले हमने ले लिया लाइन कमांड, सारे पहला syntax at the rate, side है फोर का, एंगल ज़ीरो है स्टार्टिंग में, सो ज़ीरो। फिर से एट द रेट साइड है फोर का, एंगल है सिक्सटी डिग्री का। फिर से एट द रेट साइड है फोर का, एंगल है वन ट्वेंटी डिग्री का। अब यहाँ पे गाइस एक मस्त सा ट्रिक है, अभी हमें बैकवर्ड मूव करना है, तो इसके हमारे पास दो तरीके हैं। या तो हम डालेंगे at the rate minus four, yes distance में हम माइनस फोर डालेंगे विच इंडिकेट्स हमें माइनस ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करना है, और एंगल हम फीड करेंगे जीरो डिग्री। मैं यहाँ पे करके दिखा देता हूँ, at the rate minus four angle zero. तो देख सकते हैं गाइस हम पीछे की तरफ आ गए हैं। और इसका एक दूसरा तरीका भी है, मैं वो भी करके दिखाता हूँ। हम साइड में फोर डालेंगे at the rate four, but angle हम वन एटी करेंगे। लास्ट टाइम हमने एंगल जीरो किया, इस बार वन एटी करेंगे, तो भी देख सकते हैं पीछे आ गया। तो आइदर और आप कुछ भी कर सकते हो वहाँ पे। फिर से एट द रेट फोर, अब यहाँ पे हमें एंगल कितना डालना है, टू फोर्टी। लास्ट, अब एंगल कितना आएगा तो वो हम कैलकुलेट कर लेते हैं। मैं कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ यहाँ पे। ये खिचड़ी पहले मैं निकाल दूँ यहाँ से। तो यहाँ पे एंगल समझना बहुत ज़रूरी है। ये टोटल है 180 डिग्री, ये हो गया 60, तो ये हो गया 120 डिग्री, राइट। ये 120 है और ऊपर 180 डिग्री का मूवमेंट है, सो 180 प्लस 120। तो गाइज यहाँ पे मैं AutoCAD का और एक हिडन फीचर दिखा देता हूँ, जो है AutoCAD की इनबिल्ट कैलकुलेटर। तो इनबिल्ट कैलकुलेटर यूज़ करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको जो यहाँ पे शिफ्ट के बाजू में कोलन का सिंबल है, उसके बाजू में एक है इन्वर्टेड कॉमास का सिंबल। तो हमें इन्वर्टेड कॉमास नहीं यूज़ करना है, हमें सिंगल वहाँ पे जो लाइन है वो यूज़ करनी है। तो हम दबाएंगे शिफ्ट वो की, सॉरी सिर्फ वो की हमें प्रेस करना है, हमें सिंगल लाइन लेना है। फिर हम यहाँ पे लिखेंगे सी ए एल। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये कौन सा सिंबल मैंने यूज़ किया। फिर हमने लिखा सी ए एल। अभी कैलकुलेटर पे चला जाएगा। तो हमें सिंपली करना क्या है, 120 प्लस 180 करना है। तो मैं लिख दूंगा 120 प्लस 180। तो यहाँ पे कुछ डिस्प्ले नहीं हो रहा तो हम प्रेस करेंगे F two. F two press किया तो गाइस एक ये कमांड बॉक्स खुल गया है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं हमारा एक्सप्रेशन था 120 प्लस 180, जिसका आंसर नीचे आ गया है 300। तो गाइस हमारा नेक्स्ट एंगल रहेगा 300 का। तो मैं डायलॉग बॉक्स क्लोज कर देता हूँ। हम फिर से कमांड पे आ जाते हैं। अब फिर से एक बार लाइन कमांड ले लेते हैं, एल एंटर, पॉइंट को मैंने स्पेसिफाई किया at the rate four angle three hundred। तो देख सकते हैं गाइस यहाँ पे हमारा जो एक शेप था वो कम्प्लीटली क्रिएट हो गया है। तो गाइज इस वीडियो में मैंने एक स्पेशल फीचर यूज़ किया है कैलकुलेटर, जो मैं और एक बार आपको करके दिखाना चाहता हूँ। तो सबसे पहले हम लेंगे सिंगल कोट, सिंगल कोट लिया, फिर हमने लिखा क्या, सी ए एल कैलकुलेटर, फिर हमने प्रेस किया एंटर। अब हमारा जो भी एक्सप्रेशन रहेगा हम यहाँ पर डाल सकते हैं। मैंने डाला था 120 प्लस 180, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइस 300 लिख कर आ गया है। यहाँ पे मैंने हाईलाइट किया साइड में 300 लिख कर आ गया है हमारा आंसर जो भी था वहाँ पे। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना, और हम आगे भी ऐसे बहुत सारे मैं बीच-बीच में वीडियोस में एक आधा ऐसा शॉर्टकट ट्रिक मैं लेके आता रहूँगा जो आपको काफ़ी पसंद आएगा। सो तब तक के लिए thank you for watching this video. Next video के लिए वेट कीजिए।